Hello what's up guys today in this video we will see React plus Axios project. जी हाँ गाइस, तो बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है क्योंकि React हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, हम टेन स्टैक क्वेरी भी कंप्लीट कर चुके हैं and Redux is almost half done. ठीक है, तो मैंने सोचा क्यों ना आज अगेन हम एक और प्रोजेक्ट करते हैं जहाँ पे हमने प्रोजेक्ट को थोड़ा सिंपल बट येट आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा and that is your currency converter application. I know ये बहुत जगह काम आता है जहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं आपको दिखाऊं so we have this particular div, ठीक है, एंड जिसमें आप देखोगे तो सिंपल एक टेक्स्ट है एंड then गाइस आप देखोगे तो एक इनपुट फील्ड है जहाँ पे आप अपनी इनपुट ऐड करोगे, लाइक कि आपको कितने अमाउंट को कन्वर्ट करना है, ठीक है। देन फ्रॉम कि मतलब आपको अब यहाँ पे जो भी आप अमाउंट एंटर कर रहे हो वो आपके बेसिकली अमेरिकन डॉलर्स में होंगे। Let's say ten American dollar equal to how much Indian rupee, ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड आप देख सकते हो फिलहाल अभी ये जो बटन है ये टोटली डिसेबल्ड है, मतलब जब तक आप कोई वैल्यू यहाँ पे पुट नहीं करोगे तब तक ये डिसेबल ही रहेगा। एंड वंस आप कोई वैल्यू यहाँ पुट करते तो ये डिसेबल से हट जाता है। क्यों? क्योंकि हम एपीआई से रिक्वेस्ट हिट कर रहे हैं, ठीक है। एंड द बेस्ट पार्ट ये है, बेस्ट तो क्या बोलूँ, बट हाँ जो एपीआई हम यूज़ करते हैं इसके लिए वो फ्री में हमें नहीं मिलता है, आपके एक एक रिक्वेस्ट के लिए पैसे कट होते हैं। बट लकीली लकीली गाइस हमें यहाँ पे एटलीस्ट आई गेस एक हज़ार या पाँच सौ के आसपास हमें हम इसको एक महीने में फ्री कॉल कर सकते हैं। So that's why by default her bar you know get करने से बेटर है जब कोई बटन पे करेगा क्लिक तभी ये जो कन्वर्जन है उसको परफॉर्म करो। तो यहाँ पे बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। एक तो Axios से आप एपीआई कैसे गेट कर सकते हो, we need a API key, then button के क्लिक करने पे डेटा को फेच करना एंड देन उसकी वैल्यू को कैसे पुट करना। एंड ये जो पार्ट है बेसिकली ये ये आपके ऑप्शन है। आप सिर्फ अमेरिकन टू इंडियन नहीं, आप अमेरिकन, यूरोपियन, आपका Indian, Great Britain, Australian dollar, इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से मुझे अमेरिकन टू इंडियन रुपी में कन्वर्ट करना है, मैं कर देखो द मोमेंट मैंने वन लिखा, इस अब ये मेरा एनेबल हो चुका, अब मैं इसको क्लिक कर सकता हूँ, फिर वापस हटा दूंगा, अब मैं इसको कुछ नहीं कर सकता, ठीक है, मैं क्लिक नहीं कर सकता। सो मैं कर देता हूँ दस, देखो समवेयर एट्टी फोर का भाव चल रहा है तो एट फोर्टी, एट फोर्टी वन होना चाहिए। सो द मोमेंट मैं कन्वर्ट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी, अब आप देख सकते हो at the bottom we are getting the actual conversion value कि ten American US dollar is equal to how much Indian rupee, कुछ इतना इंडियन रुपी होता है, ठीक है। आप चाहो तो इसका अपोजिट कर सकते हो, Indian rupee to US dollar, ठीक है। अब एक काम करता हूँ कि मेरे पास सपोज दस हज़ार है, इंडियन रुपी अमेरिकन में कितना होता है, ठीक है, लेट्स सी. एक काम करते हैं दस किस लिए, मोस्टली लोगों की salary I guess twenty five thousand होती होगी, ठीक है, या तीस हज़ार के आसपास बेसिक। तो उतना अमेरिकन में, अमेरिका में कितना होता है उसकी वैल्यू, वो देखो गाइस पच्चीस हज़ार जो है अमेरिका में मुश्किल से तीन सौ डॉलर होता है खाली, बट उस तीन सौ डॉलर में भी आपको बहुत कुछ मिल ही जाएगा वहाँ पे, ठीक है। सो या तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम कि लाइक अब हम अपना खुद का करेंसी एक्सचेंज या Currency Converter application क्रिएट कर रहे हैं with the help of React plus Axios.
आई होप गाइस ये देख के आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। एंड मैं अब ये कहना चाहूँगा, इफ़ यू थिंक कि आपने मेरा ये world best React series already complete कर चुका है and you are pretty confident कि मैं कुछ भी बना सकता हूँ, तो guys I think it's a challenge for you. आप इसको खुद से ट्राई जरूर कीजिएगा। इसका C S S source code बिल्कुल फ्री है। मैं आपको स्टार्टर एंड फाइनल कोड दोनों शेयर कर दूंगा, तो आप स्टार्टर फाइल को कॉपी करके देन आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा, ठीक है। बट अगर आपको लगता है कि नहीं पहले मैं देख लूँगा फिर मैं खुद से ट्राई करूँगा, तब गाइस आप इसको, आप आई मीन तब आप इसको कंटिन्यू कीजिए, मुझे भी बहुत खुशी होगी। एंड वीडियो अगर आपको पसंद आता तो लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के share, and our next target is seven lakh subscriber, अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ। हमें सबसे पहले React एंड then Axios जो एनपीएम पैकेज है उनको इंस्टॉल करना है, ठीक है। सो गाइस मैं जल्दी से, अ, npm create vite and obviously अब वो तो रहा नहीं, अ, क्रिएट React ऐप है ना, तो हम वीट की मदद से करेंगे। ओके ठीक है, यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम दे दीजिए आप, अ, React, अ, करेंसी, ठीक है। And we need a React, we need a JavaScript and this is it. ये हो गया एनपीएम इंस्टॉल। मैं ऑलरेडी ये सब कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये जब तक मेरा इंस्टॉल हो रहा है, we also need, uh, the Axios package. तो ये मैं थोड़ा सा फ-, फटाफट कर रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको React वर्जन 19 जो कि अभी तक ऑफिशियली रिलीज भी नहीं हुआ है वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ यहाँ पे। प्लीज़ इन सबको चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। So here we have this Axios, all right, इसको भी मैं, uh, इंस्टॉल कर देता हूँ बेसिकली, ठीक है। सो गाइस आप देख सकते हो we are done with our this much part and खाली अब आपको करना होगा N P M run and then dev, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप ये 5174 पे आपका रन कर रहा है, ठीक है। So let's go with, uh, 5174, तो आपको आपका React का एप्लीकेशन बन के रेडी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि this is, uh, simple our, uh, package dot JSON file, simple, ठीक है। Let's go with source app dot J S X, पूरा को पूरा मारो गोली, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए यहाँ पे, ठीक है। And, uh, obviously one more thing, we have a app dot C S X, इसको भी पूरा का पूरा हटाओ। Then we have this index dot C S S, इसको भी आप पूरा का पूरा हटा दीजिए। एंड गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा ये जो, uh, index dot C S S file है, मैंने पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट कर दिया क्योंकि इट्स ईजी, कोई बड़ी बात नहीं इसमें, ठीक है। एंड अगर फिर भी आपको लगता है कि सी एस एस नहीं मुझे आप बता देते तो बताना चाहूँगा गाइस, सिर्फ बता देते क्यों, मैं world best C S S course पूरा का पूरा 17 घंटे का है, देखो ना 11 इंडिया है, यहाँ पे पूरा एक फुली रेस्पॉन्सिव वेबसाइट बना के बताया। इन वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत मजा आएगा। H T M L, C S S सब मिल जाएगा आपको यहाँ पे, ठीक है। ऑलराइट, तो इसको मैं हटाता हूँ, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। इंडेक्स पे गए, जल्दी से ये जो मेरा पार्ट है, ठीक है, ये जो हमारा कॉन्स्ट वाला जो, अ, ऐप है, इसको ये बेसिकली जो कंपोनेंट है, इसको मैं सिंपल सा and we need to export डिफ़ॉल्ट आवर ऐप, ठीक है। इतना अगर मैं करता हूँ, अब अगर मैं यहाँ पे चलूँगा तो आपको कहीं ना कहीं ये अबाउट की मुझे नीड नहीं है, तो आपको हेलो करेंसी कुछ इस तरीके से दिखाई देगी, ठीक है। चलो इतना मेरा काम हो गया। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे जब भी मैं कुछ भी क्लिक करता हूँ, ये कन्वर्जन कैसे हो रहा है? ऑब्वियसली हम करें with the help of, with the help of an API. तो वो जो एपीआई है ना, वो बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, बट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है exchange rate API. Free and pro आपको दोनों मिल जाएगा। गेट अ फ्री की, तो गाइस यहाँ पे गेट अ फ्री की पे जाइएगा। कुछ इस तरीके से गाइस आपको लॉगिन करना है एंड बस आपको अपना जो एपीआई का की है वो मिल जाएगा, ठीक है। So this is my API का की। तो एंड मैं आशा करता हूँ कि गाइस आप अपना खुद का जनरेट कीजिए, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है ये, क्योंकि कोई भी फ्री में क्यों देगा आपको यार, समझ रहे हो। मैं वीडियो फ्री में बना रहा हूँ, आप लोगों के साथ इतना नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगता है, आप भी शेयर कीजिए, लेकिन हर कोई फ्री में नहीं देने वाला भाई। इनके एक एक रिक्वेस्ट पे कितने जाते होंगे पैसे, तो डेट्स वाई आपको जितना फ्री मिलता है आप उसके साथ खुश रहिए, है ना। तो ये आपका बन के रेडी है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। सिंपल मैं चलता हूँ, मैं देखो सोर्स पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा एपीआई। उसके अंदर एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ पोस्ट एपीआई, ठीक है, A P I dot J S X, ठीक है, यहाँ पे ऑलराइट, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपको Axios का भी कंप्लीट वीडियो बनाया, जरूर चेकआउट कीजिएगा। हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक बेस यूआरएल क्रिएट कर लेते हैं। सो कैसे करेंगे, इंपोर्ट, पहले तो ये जो इसको मैं एज इट इज़ रख देता हूँ, ठीक है। सो इंपोर्ट है ना, मैं चलता हूँ Axios फ्रॉम Axios, ठीक है, ऑलराइट। यहाँ पे मैं आता हूँ, we need to create a base URL, basically instance create करना है Axios का। सो कैसे करेंगे, Axios dot we have a create method, इसके अंदर हम बेस यूआरएल पास करते हुए have a base URL, ठीक है, and our base URL, alright, this is my base URL, ठीक है। सो ये मेरा बेस यूआरएल है। अब uh, मैं तो ऑब्वियसली इंस्टेंस क्रिएट कर रहा हूँ, so const API, this is it. So ये मेरा काम हो गया, ठीक है, हमने इंस्टेंस क्रिएट कर ली। Now we need to create, या गेट रिक्वेस्ट लिख दो, खाली फेच लिखने की नीड नहीं है, ठीक है। तो मुझे अब एक गेट रिक्वेस्ट करना है ताकि मैं इस एपीआई का जो कन्वर्जन वाला जो पार्ट है उसका मैं यूज़ कर सकूँ, राइट। सो हम कैसे करेंगे, देखो we need to export const, and मैं अब ये सोच लो कि आप कौन सा फंक्शन क्रिएट करने वाले हो, तो मैं कर देता हूँ करेंसी कन्वर्टर, या इट्स अ कन्वर्टर। एंड यहाँ पे गाइस मैं क्या करता हूँ, सिंपल इस तरीके से मैं चलता हूँ। अब मैं ये एज्यूम करूँगा, देखो ये जो यूआरएल है ना, देखो क्या करता है, अब हम रिटर्न एपीआई, ये आवर इंस्टेंस, इसमें we have a multiple HTTP methods, that is your get, post, put या पैच, डिलीट, इस तरीके से। फिलहाल मुझे डेटा को गेट करना है, so I will go with the HTTP get method, ठीक है। अब इस गेट मेथड में बेस यूआरएल तो मेरा रेडी है, आफ्टर बेस और मुझे क्या लगेगा, सो गाइस आफ्टर बेस मुझे लगेंगे ये चीज़ें जो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। सो ये बेसिकली कंप्लीट यूआरएल है।
जो मेरा इस तरीके से बना। So I need a from currency to currency and then amount. So let's, uh, हम ये एज्यूम कर लेते हैं, लेट्स एज्यूम कि मैं जब फंक्शन को कॉल करूँगा तब ये जो पर्टिकुलर तीन, uh, एक सेकेंड, तीन पैरामीटर जो है वो मैं पास करने वाला हूँ जब मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा। सिंपल, ठीक है, फंडा यही है। जब आप इस फंक्शन को कॉल करोगे, because this function accepting three parameters, तो जब भी मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा तब मैं तीन आर्गूमेंट पास कर दूँगा, ठीक है। सो दिस इज इट। तो वंस आपका ये जो, आ, एक Axios बेसिकली जो एपीआई का जो कॉल है एंड देन ये जो फंक्शन है, इतना आप बना ले तो दिस इज इट। आपको कुछ नहीं करना, बस अब आपको कितना amount, sorry this is the amount from USD to India, इतना आपको शेयर करना है, ये ऑटोमेटिक कन्वर्जन करके रिजल्ट हमें दे देगा। ऑलराइट, परफेक्ट, ठीक है, यहाँ तक मेरा काम रेडी। अब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, अब मैं यहाँ पे चलूँगा, ठीक है, इस जगह पे इसको एज इट इज रखते हैं। कुछ चीज़ें हैं जो हमें देखना है। सबसे पहले मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, so here what we have, we have one H one simple, एक एच आर का लाइन है, एक इनपुट फील्ड है, we have to select, uh, options, एक बटन है, and then at the end we have one, uh, जो भी वैल्यू है। बेसिकली अगर कुछ एरर होगा तो भी वो यहाँ पे मिल जाएगा। सो एक, uh, दो, तीन, चार, पाँच एंड देन छः, ठीक है। एच वन, uh, एक इनपुट, दो सेलेक्ट एंड एक button. So let's go with, uh, not <laughs> selection, let's go with, uh, section, ठीक है गाइस। इसको एक क्लास देना है हमें and that is your currency converter hyphen converter, perfect, ठीक है। इसके नीचे मैं चलूँगा, we have one more div, ताकि वो जो वाइट डिव आपको दिखाई दे रहा है वो मुझे मिले। So I will go with currency div, ठीक है ना। अब इसमें मेरा सारा डेटा आने वाला है। So what we need, we need one H one जिसमें we have, uh, this particular part, so मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। उसके नीचे मैं चलता हूँ एक और div. Now we need to have those, uh, input, so मैं यहाँ पे चलता हूँ गाइस लेबल, ठीक है, करेंसी अंडरस्कोर अमाउंट, ठीक है, चलेगा, कोई नहीं। एच टी एम एल फॉर देना जरूरी है। यहाँ पे आप आ जाइए अमाउंट एंड ठीक, हम इसी के ही नीचे चलते हैं। आ, कोई नहीं, हमारे पास प्रीटियर तो है ऑलरेडी, वो टैकल कर लेगा। इनपुट टाइप, आ, टेक्स्ट के बदले let's go with the number, खाली हम नंबर, आ, पुट कर पाएँगे। वैल्यू जो भी अभी, हाँ ठीक है, अभी वैल्यू में जाता हूँ, आता हूँ बेसिकली आईडी पे मुझे ये देना पड़ेगा, हालाँकि ना दो तो भी चलेगा क्योंकि दोनों साथ में ही है। एंड देन, uh, ऑन चेंज थोड़ी देर में आने वाला, बट ठीक है फिलहाल इतना मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। So I guess A M O U N T amount, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे तो कुछ एटलीस्ट आपको इतना तो भी दिख रहा है। ऑल राइट, परफेक्ट, ठीक है, इतना हमें दिखाई दे रहा है। Now we need to select option. अब आपके माइंड में एक चीज़ ये आ सकता है कि इतने सारे डेटा में अगर मैं ये सेलेक्ट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे वो पता कैसे चल रहा है कि भाई यूज़र ने किसको सेलेक्ट की, एंड यहाँ पे मैं अगर सपोज ऑस्ट्रेलियन डॉलर सेलेक्ट करता तो पता कैसे चल रहा है कि मैंने कैसे किया। तो ये भी एक ट्रिक है सिंपल सा, जो कि बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं अगेन यहाँ पे चलता हूँ ठीक है, यहाँ पे भी I have a one class name and that is currency selector. ठीक है, अब यहाँ पे मैं चलूँगा, या यहाँ पे भी, uh, we have a div, uh, we have a label and फिलहाल इसको अभी रहने दीजिए। एंड लेबल में we have what, we have a from. ठीक है, अब इसके नीचे मैं चलता हूँ, वी हैव, uh, सेलेक्ट ऑप्शन, ठीक है, नेम एंड देन आईडी जो भी होगा, but here we have this options. ठीक है, ऑप्शंस में वैल्यू बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, uh, इस तरीके से मेरे पास ऑलरेडी डेटा है। मैं को, मैं आपको एक और ट्रिक ये बता सकता था कि इन पांचों को आप एक एरे बना दो एंड देन आप मैप मेथड यूज़ कर सकते हो। मैं जब React क्वेरी की मदद से इसको करूंगा तब मैं आपको वो ट्रिक बताऊंगा। फिलहाल अभी आप इसको सिंपल रखिए। ठीक है, यहाँ पे नेम एंड देन आईडी की फिलहाल कोई नीड नहीं है। So what we will do कि ये जो डिव है इसको अगेन आप कॉपी कर सकते हो, यहाँ पे आइए पेस्ट कर दीजिए। Now instead of from let's go with to. ठीक है, इस तरीके से हम चलते हैं। सो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, ये जो पार्ट है इसको मैं ऊपर कर देता हूँ, राइट, इसको मैंने ऊपर कर दिया तो बाय डिफॉल्ट आपको ये टॉप पे दिखाई देगा। ठीक है, सो गाइस, uh, मेरा इतना काम हो चुका है। ठीक है, अब मैं ठीक इसके नीचे चलूँगा। Now we need a button, so हम बटन बना लेते हैं। बटन पे ना मैं एक, uh, कंडीशनल, uh, ऑपरेटर आप कह सकते हो या टर्नरी ऑपरेटर, जहाँ पे सिंपल कि अगर लोडिंग हो रही है, ठीक है, इस तरीके से अगर लोडिंग हो रही है then let's go with, uh, converting, converting वाला जो भी कोड है, एल्स, uh, यहाँ पे क्या एक और ऑप्शन है, या वी हैव अ कन्वर्ट। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, सो अगर लोडिंग हो रही है तो मतलब हम कन्वर्टिंग दिखाएंगे, एल्स बाय डिफॉल्ट वो ऑलवेज कन्वर्ट रहेगा। ठीक है, मतलब बटन क्लिक करने के बाद वो कन्वर्टिंग हो जाएगा for few milliseconds I guess, right. अभी लोडिंग कहाँ से आ रहा है मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना। एंड साथ ही साथ यहाँ पे भी आप एक काम कर सकते हो, जब तक मेरा अगर लोडिंग हो रहा है तो हम इसको डिसेबल रख सकते हैं। एंड, uh, एक और चीज़ हम कर सकते हैं कि हमारी amount if it is, uh, equal to और लेस देन ज़ीरो, ठीक है, देन, uh, ऑल्सो मुझे इसको क्या करना है गाइस, मुझे डिसेबल बना के रखना है सिंपल। ठीक है, alright, now so we have this loading and then we have this amount. यहाँ पे, uh, इसके अंदर ये हमारा from currency, this is our to currency, and यहाँ पे गाइस आपका जो भी अमाउंट है सिंपल, ठीक है, एंड यहाँ पे आपका जो वैल्यू आएगा एक वो कन्वर्टेड अमाउंट में हो जाएगा। ठीक है, एटलीस्ट इतना भी अगर मैं करता हूँ तो शायद आएगा सब तो एरर आ जाएगा <laughs> क्योंकि वो सारी चीज़ें वहाँ पे है ही नहीं। ठीक है, सो या दिस इज इट। तो अब मैं क्या करता हूँ, इतना आपका काम तो हो गया राइट, इतना कोई बड़ी बात था नहीं है। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली अब वो घड़ी आ गई है जहाँ पे हम React का यूज़ करेंगे एंड, uh, हमें एक एक चीज़ के लिए एक स्टेट बहुत ज़रूरी है, है ना, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ। तो सबसे पहले guys we need one state.
जो कि होगा आपकी अमाउंट, और वो बेसिकली हम यहाँ पे पुट करेंगे इनपुट फील्ड में, ठीक है। Then we need a from currency state variable, ठीक है। तो अब ये जो फ्रॉम करेंसी है तो इससे मुझे ये पता चलेगा कि ये जो फ्रॉम वाले ऑप्शन में यूजर ने किसको सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो ये उसके लिए हो जाएगा। Then we have a to currency, to currency मतलब फ्रॉम से तो ये पता चल गया, टू से हमें ये पता चलेगा कि किस करेंसी में कन्वर्ट करना है, ठीक है। एंड देन ओके, अब उसके बाद इतना कुछ होने के बाद we need a converted amount also कि भाई आपका करेंसी अमाउंट जो कन्वर्ट हुआ तो कहाँ रखे हम उसको, हम उसको रखेंगे इन आवर कन्वर्टेड अमाउंट में, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। अब रही कुछ चीज़ें जो बहुत ज़रूरी होती है, and that is to tackle the errors, ठीक है, एंड साथ ही साथ loading state and all those thing. तो लोडिंग तो मैं ऑलरेडी यहाँ पे लिख भी रहा था, तो वो लोडिंग मुझे कहाँ से मिल रहा है, फ्रॉम यहाँ से। तो लोडिंग का भी हमने एक और स्टेट बनाया, यूज स्टेट, जिसमें वैल्यू बाय डिफॉल्ट मैंने फॉल्स रखी हुई है, ठीक है। फ्रॉम करेंसी में बाय डिफॉल्ट एक स्टेट वेरिएबल यूएसडी है, टू करेंसी में बाय डिफॉल्ट हमने इंडियन रखा हुआ है, and converted amount by default it's null, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है मैं जीरो कर दे रहा हूँ फिलहाल, क्योंकि हमने कंडीशन इसी बेस पे लगाया ना कि जीरो या जीरो से कम होगा तो डिसेबल कर देना बटन को। एक चीज़ रह गया and that is nothing but, uh, your error, ठीक है। अब इसको मैं वापस जीरो कर देता हूँ। सो ये हमने एरर का भी स्टेट बना लिया, ठीक है। सो कुछ इस तरीके से हमारे स्टेट वेरिएबल्स है। नाउ यहाँ पे एक और ट्रिक मैं आपको बताता हूँ, इफ यू वांट आप एक ही स्टेट वेरिएबल बना के इतने सबको आप एक साथ लिख सकते थे with the help of objects, ठीक है। बट आई थिंक ये सभी इतने अलग-अलग मुझे लगे, आई थिंक ये ठीक है, स्मॉल एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इतना तो मेरा काम हो गया। नाउ लेट्स टैकल अमाउंट। हाँ, सबसे पहले तो जब भी यूजर कुछ भी लिख रहा है तो उसकी वैल्यू मुझे कैसे पता चलेगा एंड कौन से स्टेट वेरिएबल में हम उसको अपडेट करने वाले हैं। सो उसके लिए we need a value, we need a amount. Then अब यूजर जब भी कुछ टाइप करेगा तो वो वन बाय वन मुझे उसको कैप्चर तो करना ही है। So for that we have a on change event, जहाँ पे मैं डायरेक्टली ही यहाँ पे कोई फंक्शन कॉल ना करके मैं डायरेक्टली यहीं पर ही उसकी वैल्यू को अपडेट कर रहा हूँ with the help of event object, जहाँ पे we have a set amount, event dot we have a target and then we have this, uh, value, this is it, ठीक है। सो ये मेरा एक काम हो गया। तो अब इनपुट वैल्यू में कोई भी कुछ भी टाइप कर रहा है उसको मैं गेट करके मैं बहुत इजीली इस अमाउंट वाले स्टेट वेरिएबल पे अपडेट कर दे रहा हूँ। नाउ सेकेंड थिंग, अब user from which currency to which currency convert करना चाह रहा है, तो वो जो फ्रॉम वाला जो करेंसी है वो मुझे चाहिए उसकी वैल्यू, एंड उसके लिए मैंने ऑलरेडी बनाई है यहाँ पे फ्रॉम करेंसी, ठीक है। सो देखो कैसे, तो बहुत ईजी है, इसको तो आपको छूना भी नहीं है, just make sure we need to have this value attribute. अब इस सेलेक्ट में आप आइए, Value. So let's go with from currency, right? And then we have a set uh, from currency. यहाँ पे जब आप आओगे द सेम थिंग जो हमने इससे पहले की थी, that is by default we get event object, and यहाँ पे सेट फ्रॉम करेंसी में सेम वही है, event dot target and then we have this value. So guys it's that simple, इतना सिंपल था ये, राइट। सो यहाँ पे कुछ तो भी लोचा हो रहा है, set from currency. Okay, so ये जो क्विक आई मीन ये जो ई एस लिंट का इशू है, मैं फॉर एंटायर फाइल करना चाहूँगा ताकि फिर अगेन मुझे वापस ना आए, तो इसको मैं वापस कॉपी करूँगा। नाउ दिस टाइम मैं अब टू यूजर किस करेंसी में कन्वर्ट करना चाह रहा है, सो फ्रॉम को मैं कर दूंगा टू करेंसी, सेट फ्रॉम को मैं कर दूंगा set to currency. This is it. So user क्या टाइप कर रहा है, कौन सा अमाउंट, कितना अमाउंट कन्वर्ट करने के लिए टाइप कर रहा है, वो वैल्यू मैंने गेट कर ली। किस करेंसी से कन्वर्ट करवाना चाह रहा है वो मैंने की, किस करेंसी में कन्वर्ट करना चाह रहा है वो मैंने प्राप्त कर लिया है। अब रही एक बात, इस बटन के नीचे we have this particular div, यहाँ पे मैं एक एच आर यूज़ करना चाहूँगा एंड इस एच आर के नीचे अब मैं एक कंडीशन दूंगा एंड that is कि अगर मेरा कन्वर्टेड अमाउंट मुझे मिलता है देन एंड देन ओनली मैं वो वैल्यू दिखाना चाहूँगा। एंड बाय द वे हम डायरेक्टली एंड ऑपरेटर यूज़ करने जा रहे हैं तो कुछ इस तरीके से मेरा हो जाएगा। कन्वर्टेड अमाउंट की वैल्यू अगर रहेगी तब एक डीप में ले रहा हूँ जिसमें एच टू में we have this amount, then from currency let's say ten U S D dollar equal to जो भी कन्वर्टेड अमाउंट होगा, लेट्स से एट्टी वन I N R, इस तरीके से इसकी वैल्यू मुझे मिलने वाली है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव। एंड एक और चीज़ रह गया है एट द एंड में, इफ uh, ये नहीं तो ये, if there is any error paragraph में वो एरर आप दिखा दो। ऑलराइट, ठीक है। अब अभी तक हमने वो कुछ किया नहीं है, एरर दिखा दो एंड ऑल, वो सब चीज़ अभी मुझे यहाँ पे मिला नहीं है। अब मैं कंट्रोल स्पेस करूंगा एंड दिस इज इट. ये इतना सब कुछ हो गया द मोमेंट मैंने यूज स्टेट को फ्रॉम React इंपोर्ट करा ली। अब सेट कन्वर्टेड अमाउंट अभी तक आपको कहीं मिला नहीं है, ना ही आपको सेट लोडिंग मिली है, ना ही आपको सेट एरर मिला है। ये तीनों के तीनों अभी जब हम एक्चुअल में डेटा को फेच करेंगे तब मिलेगा। एंड डेटा को अब हम कब फेच करने वाले हैं, डेटा को हम फेच करेंगे जब भी कोई इस पर्टिकुलर बटन पे प्रेस करेगा। तो इतना कुछ करने के बाद गाइस हमारा एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, जहाँ पे हमें इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू एंड इसकी वैल्यू अब हमें मिल चुकी है। अब जब भी कोई इस पर्टिकुलर बटन पे क्लिक करेगा we need to call that API, ठीक है, जिसमें कन्वर्जन अमाउंट हमें मिलेगा एंड देन यहाँ पे हम उसको डिस्प्ले कराएंगे। सो यहाँ पे चलते हैं, दिस इज आवर बटन. यहाँ पे, ठीक है, जब भी कोई इस पे करेगा क्लिक, ऑल राइट, जब भी कोई इस पे करेगा क्लिक हमें एक फंक्शन को कॉल करना है। सो गाइस यहाँ पे आप लिख दीजिए हैंडल कन्वर्ट करेंसी, ठीक है, इस तरीके से हम इसको लिख देते हैं। कॉपी, कॉपी करता हूँ ओवर here इस जगह पे आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कॉन्स्ट हैंडल कन्वर्ट करेंसी इस तरीके से मैं कर रहा हूँ। ऑलराइट, ठीक है। तो let's go with, we have a try and then catch block, ठीक है। यहाँ पे जो भी एरर होगा तो उसको तो मैं निपटा देता हूँ पहले ही कुछ इस तरीके से। सेट एरर मैंने यहाँ पे अपडेट कर दी, तो अब एक्चुअल में अब एरर का कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं है, ठीक है। एंड ये जो एरर आपको दिख रहा है ये कुछ इस तरीके से आपका हो जाएगा, ठीक है, परफेक्ट ना। अब ट्राई के अंदर देखो मैं क्या करता हूँ, इट्स ईजी। सबसे पहले तो मुझे इसको एसिंक बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे लेट्स कॉल ये वाला पर्टिकुलर फंक्शन currency Converter यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। एंड मैं इसको कंट्रोल एंड देन स्पेस देना पड़ेगा ताकि उसको मैं वापस से यहाँ पे इंपोर्ट कर सकूँ सबसे पहले, क्योंकि वंस मैं इसको कर लेता हूँ इंपोर्ट तो मैं अब इसकी यूज़ कर सकता हूँ। नाउ यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर फंक्शन है इट एक्सेप्ट थ्री पैरामीटर्स, तो ये तीनों के तीनों को मैं कॉपी करूँगा फ्रॉम ओवर here and उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा कुछ इस तरीके से। सो नाउ मैं एक फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ with those, I mean with this three arguments, and यहाँ पे मैं उसको डिफाइन uh, कर रहा हूँ विद दिस थ्री पैरामीटर्स। जब आप डिफाइन कर रहे हो so it's called your parameter, call के टाइम आपका आर्गूमेंट वो कहलाता है, ठीक है। अब कुछ तो डेटा मुझे मिला होगा, राइट, डेटा मुझे मिला होगा, तो we need to wait and this is the fund of your async await, ठीक है। सो कॉन्स्ट रेस्पॉन्स, परफेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, const data will be equal to, again we need to wait response and then जो भी डेटा आता है we need to convert it into JSON format first, ताकि हम उसको रीड कर सके अच्छे से बेसिकली ऑब्जेक्ट में। तो ये डॉट जेसन हमें uh, लिखना पड़ता है। Let's do one thing, let's console our data, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया है। एंड कुछ तो गड़बड़ हुआ है यहाँ पे, कन्वर्ट स्पेलिंग थोड़ा बहुत मिस्टेक हो गई थी, बट इट्स फाइन। बॉटम पे आता हूँ ओवर here also, ठीक है, कन्वर्ट, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ सेट है। अभी भी ये दो जगहों पे प्रॉब्लम दिखा रहा है। So let's do one thing कि जब हम फर्स्ट टाइम कॉल कर रहे हैं तो ऑब्वियसली सेट लोडिंग ये फॉल्स, फॉल्स नहीं, sorry it will be true, क्योंकि तब मुझे इसको ट्रू करना है। एंड सेट एरर जो है फिलहाल तो कुछ यहाँ पे थोड़ी कुछ होगा, वो तो इस जगह पे कैच होगा ना एरर, ठीक है। एंड सेट लोडिंग को मैं यहाँ से भी कॉपी करूँगा, एकदम एंड में आके मैं यहाँ पे इसको फॉल्स कर दूंगा, मतलब अब अगर सब कुछ सही है तो ठीक है। इस तरीके से इधर आप यहाँ पे कर सकते हो, एल्स आप यहाँ पे भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ऑलराइट, इतना मेरा काम हो गया। अभी भी सेट कन्वर्टेड अमाउंट जो है आ, इसको मैं कॉपी करता हूँ, ठीक, लोडिंग हटा के यहाँ पे जो भी डेटा होगा, ठीक है, फिलहाल के लिए मैं इसको ज़ीरो रख देता हूँ फिलहाल के लिए, ठीक है। तो अब ठीक है, अब कोई कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, एक बार हम इंस्पेक्ट पे चलते हैं। मैं चाहूँ तो कंपोनेंट पे भी जा सकता था, बट एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। मुझे कुछ तो ये प्रॉब्लम आ रहा है, बट ठीक है रहने दो इसको। सो दस यू एस डी टू इसमें जो भी अगर मैं कन्वर्ट पे क्लिक करता हूँ तो res dot JSON is not a function. Okay, error fetching conversion rate, देखा यहाँ पे आ, कि, कितने ऑसम तरीके से मुझे एरर तो आ रहा है, बट हाँ दूसरी जगह पे एरर आ रहा है। उसके बदले मैं क्या करूँगा कि कन्वर्जन रेट वहाँ पे नहीं आना था वैसे, by the way we have a button. एक काम करते हैं, इस डिप को यहाँ से मैं हटाता हूँ, यहाँ पे रख देता हूँ एंड या ठीक है, कुछ हम ये कर सकते हैं। सो एटलीस्ट या एरर फेचिंग कन्वर्जन रेट, ठीक है। And response dot JSON is not, oh my god, I am I am sorry. The thing is जब आप Axios यूज़ करते हो तो दिस इज द ब्यूटी कि आपको जेसन वेसन में कन्वर्ट करने की नीड ही नहीं, बिकॉज बाय डिफॉल्ट वो आपको डेटा देता है बाय डिफॉल्ट। तो it's a data. This is the beauty of your Axios कि जेसन में कन्वर्ट करने की नीड नहीं है, बाय डिफॉल्ट वो आपको डेटा दे रहा है एंड मैंने यहाँ पे उसको स्टोर कर दिया, ठीक है। अब इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, इसको मैं देख लेता हूँ, कोई नहीं, बट इसको अब मैं दस कर देता हूँ एंड देन मैं कन्वर्ट पे क्लिक करूँ एंड बूम गाइस, देखो मुझे रिजल्ट्स आ गए यहाँ पे। एंड जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो है ये कि we have a base code that is your USD. Conversion rate क्या है, मतलब यूएसडी, एक यूएसडी इंडियन में उसका 84 रुपीज़ एंड समथिंग ये चल रहा है। कन्वर्जन रिजल्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कन्वर्जन रिजल्ट में हमें एक्चुअल डेटा मिलता है कन्वर्ट होने के बाद। तो ये जो कन्वर्जन रिजल्ट है ये मुझे चाहिए, सक्सेस है, टारगेट कोड है, बहुत सारे डेटा है यहाँ पे। तो ये जो कन्वर्जन रिजल्ट है आई विल कॉपी, मैं कॉपी करूँगा एंड इस डेटा के बदले मैं डायरेक्टली कन्वर्जन रिजल्ट इस तरीके से लिख दूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर दिया है ना। अब यही कन्वर्जन रिजल्ट को मैं यहाँ पे लिख दूँगा इस तरीके से, तो ये मेरा काम हो गया। अब यहाँ पे डेटा की मुझे कोई नीड नहीं है एंड हाँ बाय द इसकी कोई नीड ही नहीं है, ठीक है। तो ये मेरा काम हो गया। अब यही सेट कन्वर मतलब अब यही सेट कन्वर्जन मैं बेसिकली ये जो कन्वर्टेड अमाउंट है अपडेट हो जाएगा एंड अगर ये वैल्यू अपडेट हो गई तो मैं फाइनली यहाँ पे वैल्यू दिखाऊँगा। सो या दिस इज इट, इतना ही तो है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, लेट्स गो विथ ट्वेंटी कितना होता है कन्वर्ट करता हूँ and boom guys see, so twenty U S dollar is equal to this much Indian rupee. अब हम एक काम करते हैं गाइस, यूरो पे हम चलते हैं। आ, एक सेकेंड, ये क्या हो रहा है, कुछ तो गड़बड़ हो रहा है कि मैं सिलेक्ट क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। We have a from, we have a to, to currency set to currency, अरे यार ओ माय गॉड गाइस, हमने <laughs> पता नहीं मैंने कैसे ये लिखा यहाँ पे, बट ये सेट फ्रॉम करेंसी क्या कर रहा है, ये तो ऑन चेंज होता है ना। मैं वही सोचूंगा गाइस क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि कितना ईजी है भाई, इतने सारे ऑप्शंस का डेटा में से कौन से या बेसिकली किसको हमने सेलेक्ट की, कोई बड़ी बात थी नहीं, एक सिंपल सा एक लॉजिक लिखना था, ठीक है। तो it's just on change I guess, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार इंस्पेक्ट पे भी मैं चलता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ कंपोनेंट पे, एक बार इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, कंपोनेंट पे चलते हैं, या एक बार इसको मैं ट्वेंटी करके देखूँ तो क्या होता है। ओके ट्वेंटी तो हो रहा है, यूरो करता हूँ, ओके यूरो भी हो रहा है, आ, इसको मैं ऑस्ट्रेलियन करता हूँ। ओ my god, see yeah this is it, see this are the hooks जो कि मेरा अब काम कर रहा है, यूरो ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, मतलब परफेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो इसको मैं ये नहीं करूँगा, मैं इंडियन ही रहने दूंगा। लेट्स सी कि let's see guys American dollar ज़्यादा एक्सपेंसिव है या यूरोपियन ट्वेंटी रुपीज़ इंडिया में, ठीक है, किसकी ज़्यादा वैल्यू है, यूरोपियन कंट्रीज या American countries. Oh my god, so एक चीज़ तो आपको क्लियर हो गया कि गाइस अगर आप, अ, बीस यूरो कमाते हो इट मीन्स आपके पास ज़्यादा पैसे है when it compares to twenty American dollar. चलो अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, ठीक है। सो एक USD dollar equal to how much, uh, European dollar. Okay, so basically हो ये रहा है कि अमेरिकन डॉलर जो है in front of European, uh, basically euro वो कम है, आप ये अनुमान लगा लो, ठीक है। बट नाउ कितना ईजी हो गया कि हमने अपना खुद का एक करेंसी कन्वर्टर एप्लीकेशन बना ली एंड ये दिखने में कितना प्यारा एंड ऑसम लग रहा है। कभी भी अगर आपको कन्वर्जन करना हो, आज के टाइम में आपके फ्रेंड्स, आ, कोई ऑस्ट्रेलिया, कोई अमेरिका, पता नहीं कोई कहाँ यूरोपियन कंट्रीज़ में, अब वो अगर आपसे पैसा मांगते हैं तो आप गूगल में क्यों जाना, अपना खुद का एप्लीकेशन है। चलो भाई दोस्त ने मांगा दस हज़ार, सो, आ, दस हज़ार, आ, यू एस डी डॉलर कितना होता है देखा जाए, ओ माय गॉड आठ लाख के आसपास हो रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से अब आपको पता चल जाएगा, कहने को तो दस हज़ार but in Indian rupees it's eight lakh rupees, eight lakh forty one thousand, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप बहुत ही ज़्यादा मजा आया होगा, बहुत कुछ सीखने मिला होगा। फाइनली React प्लस Axios के साथ हमने देखा कि हम कैसे काम कर सकते हैं। सो गाइस कुछ भी डाउट हो तो let me know in the comment section. Startup file, uh, full source code कम सब कुछ मैं बिल्कुल फ्री में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। मैं भी चाहूँगा गाइस इन रिटर्न एटलीस्ट आप वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिएगा। And our next target is seven lakh subscriber. So अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। एंड हाँ, इसका अपना खुद का एपीआई की जरूर क्रिएट करना, कोई नीड नहीं मेरी एपीआई की यूज़ करने की, फिर मैं क्या करूँगा, खत्म हो जाएगा फिर वो, ठीक है। So that's why guys please subscribe जरूर कीजिएगा, आगे बहुत ऑसम वीडियोस आने वाले। एंड, uh, मिलता हूँ मैं अब आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.